नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar सरकार के पूर्व मंत्री सुधाकर सिंह अब भी चर्चा का विषय बन चुके हैं और तब भी चर्चा का विषय थे जब वो वो नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में शामिल थे। लगातार सुधाकर सिंह को लेकर चर्चा हो रही थी। ऐसे में सुधाकर सिंह ने एक बार फिर से बड़ा बयान दिया है। पिछले दिनों सुधाकर सिंह का बयान काफी तेजी से वायरल हुआ। खुद को चोरों का सरदार बताने के बाद सुधाकर सिंह ने नीतीश कुमार की बखिया उधेड़ दी, नीतीश कुमार की सरकार पर हमला बोला और अब सुधाकर सिंह का बड़ा बयान निकलकर सामने आया है लालू प्रसाद यादव पर। जी हां, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव पर उन्होंने आज बड़ा बयान दिया है। दरअसल ये वीडियो उनके क्षेत्र का है और जिस क्षेत्र में वो दौरा कर रहे हैं, किसानों से मुलाकात कर रहे हैं, उसी दरमियान उन्होंने ये बातें कही हैं। यूरिया को लेकर, किसानों के खाद और पानी को लेकर लगातार चर्चा होती है कि खाद सही तरीके से नहीं मिल पाती है, कालाबाजारी होती है और इसी बीच उन्होंने इस्तीफे को लेकर भी बयान दिया है। उन्होंने मन से ही ऐलान कर दिया है कि वो ना तो मंत्री हैं और ना ही सरकार के हिस्सा हैं। उन्होंने यह स्पष्ट किया है कि मंत्री थे तब भी वो बयान दे रहे थे और अब भी वो बयान दे रहे हैं, तो उनके बयानों में कहीं कमियां नजर नहीं आएंगी, वो लगातार बयान देंगे। लेकिन जो वास्तविक परिस्थिति है, वास्तविक जो बातें निकलकर सामने आ रही हैं लालू प्रसाद यादव को लेकर, जब उन्होंने बयान दिया है तो राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं में और राजद के कार्यकर्ताओं में काफी रोष नजर आ रहा है नीतीश कुमार के खिलाफ। उन्होंने स्पष्ट किया है कि मैंने इस्तीफा दिया है सिर्फ और सिर्फ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनकी जो सरकार है या वर्तमान चीजें हैं, जो परिस्थितियां बनी हैं, उसकी वजह से, और लालू प्रसाद यादव के कहने पर हमने इस्तीफा दिया है। यानी अब साफ हो गई है कि नीतीश कुमार ने दबाव बनवाकर लालू प्रसाद यादव से इस्तीफा दिलवाया है और ऐसे में उन्होंने कहा है कि वो लालू प्रसाद यादव के लिए लगातार पार्टी में काम कर रहे हैं, वो Bihar में उनकी विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार काम कर रहे हैं तो राष्ट्रीय जनता दल के लोग भी उनसे खफा हैं। तो ये परिस्थितियां Bihar में बन रही हैं। लालू को लेकर भी बड़ा बयान सुधाकर सिंह ने दिया है और कहा है कि लालू के कहने पर वो इस्तीफा दिए हैं। अब ये इस्तीफे वाली बात इतनी ज्यादा तेजी से फैली है और बयानबाजी इस पर इतना चल रहा है कि आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं तेजस्वी और नीतीश के रिश्तों पर असर डाल दे। तेजस्वी और नीतीश को लेकर जो चर्चा चलती है, जो बातें सामने आती हैं, उस पर असर डाले। ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आने वाले दिनों में सरकार में सब कुछ ठीक होगा। लेकिन इसी बीच आरक्षण मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला, हाईकोर्ट का फैसला और तमाम कोर्टों के द्वारा जो Bihar सरकार को झटका दिया गया है उस पर भी गहन चिंतन पार्टी कर रही है। लेकिन सुधाकर सिंह मामले में अब भी ये आग ठंडी नहीं हुई है। लगातार सुधाकर सिंह विस्फोटक बयान देते नजर आ रहे हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली नाइन थ्री एट।